राम राम जी आप सबको, आपका अपने चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको स्वेटर का डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। एक डिज़ाइन ये सात फंदे का बनेगा। पहले हम एक फंदा सिलाई के लिए रख लेंगे, दो फंदे ये उल्टे डिज़ाइन के हो गए, पीछे धागा करके पांच फंदे सीधे बना लेंगे, दो उल्टे पांच फंदे सीधे। अब ये सात फंदे हो गए, यही सात फंदे का डिज़ाइन बनाना हमने। दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, फिर दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार, एक फंदा गिर रहा, पाँच, पांच फंदे हो गए सीधे, और फिर दो फंदे उल्टे, और एक फंदा कम हो गया जो हमारा, वो हम उठा लेंगे यहाँ तक। ये फंदा हमारा सिलाई के लिए हो गया। दोनों कोने पर तीन तीन फंदे हो गए और बीच बीच में सारी जगह दो दो फंदे हैं उल्टे। ये कोने वाला फंदा दोनों तरफ तक उल्टी में भी और सीधी में भी उल्टा बनाऊंगी, ताकि हमारा पल्ला अंदर की तरफ नहीं मुड़ेगा उल्टा बनाने तक। पीछे धागा करके दो फंदे सीधे आ गए। अब ये दूसरी उल्टी सिलाई है, दूसरी सिलाई है, दो फंदे ये सीधे आ गए, ये इस तरफ उल्टे बनाए थे, और जो पांच फंदे इस तरफ सीधे बनाए थे उल्टी साइड उल्टे हो गए, ये दो सीधे पांच फंदे उल्टे। अब यही सात फंदे बनाने पूरी सिलाई में, सॉरी, एक दो तीन चार और पाँच। जो ये पांच फंदे हैं, ये फंदे हमने बीच के तीन फंदे जो उनको दो बार लपेट के बनाना है, दोनों साइड के, एक फंदा ये एक फंदा ये, इनको एक एक बार बनाना है। पांच फंदे हैं जो, पहला फंदा एक बार बना लिया, दूसरा फंदा दो बार बना लिया, तीसरा फंदा फिर दो बार बना लिया, फिर चौथा फंदा दो बार बना लिया और पांचवा फंदा एक बार बना लिया। एक फंदा एक बार बना लिया पहले वाला, फिर दूसरा दो बार, तीसरा भी दो बार, चौथा भी दो बार और पांचवा फंदा एक बार। दोनों कोनों वाले फंदे एक एक बार बन गए। देखो बीच के तीन फंदे दो दो बार, ये दो बार लंबा फंदा बनाने के लिए किए हैं। फिर आगे दो फंदे सीधे, फिर पांच फंदे आगे, पहला फंदा एक बार, दूसरा फंदा दो बार, तीसरा फंदा भी दो बार, चौथा फंदा भी दो बार और पांचवा फंदा एक बार।
देखो ये दो बार दिखाई दे रहे हैं बीच वाले फंदे। फिर दो फंदे सीधे, फिर आगे पांच फंदे उल्टे आगे, एक पहले को एक बार बना लेंगे, फिर ये बीच के तीन फंदे हो गए जो इनको हमें दो बार बना लेंगे और फिर ये फंदा हमें एक बार, दो फंदे सीधे एक बार बना लिया, फिर दूसरा दो बार, तीसरा भी दो बार और चौथा फंदा भी दो बार, पांचवा फंदा एक बार, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा ये कोने वाला उल्टा, दो सलाई होगी। अब आ गई तीसरी सलाई, सीधी सलाई, कोने वाला फंदा उल्टा बना लिया, आगे फिर डिजाइन के दो फंदे ये भी उल्टे बना लिए, फिर पीछे धागा करके अब देखो ये पांच फंदे हैं जो सीधे बीच वाले दो बार हैं, ये पांचों फंदे एक बार ये खोल लेंगे। यूँ जो तीन फंदे हमारे बीच के लंबे हैं उनको ऐसे खोल लिया और पांच फंदे ये यूं डाल लिए। पहले हम पांच फंदे का एक फंदा बना लेंगे, फिर यूं लपेट के जाली बना ली दो और एक बार फिर यहीं तक तीन, पांच फंदे के हमने तीन फंदे बना दिए। अब ये फंदे निकाल दिए। अब यहाँ दो फंदे कम हो गए हमारे, ये दो फंदे हमें अब ये तीसरी सिलाई है, उल्टी सिलाई में पूरे कर देंगे, बढ़ा देंगे, एक इस तरफ बढ़ा देंगे, एक इस तरफ बढ़ा देंगे। दो फंदे यहाँ कम हो गए, फिर आगे एक दो, दो फंदे उल्टे, पीछे धागा करके अब ये पांच फंदे इनको यूं सिलाई में डाल लेंगे और फिर इसी में डाल के देखो पीछे की साइड से एक बना देंगे पहले, फिर ये लपेट के धागा दो बना लिए और एक बार फिर तीन, पांच फंदे के तीन फंदे बना दिए। यहाँ भी दो फंदे कम हो गए, यहाँ भी दो फंदे कम हो गए। फिर दो फंदे उल्टे, पीछे धागा करके अब ये पांचों फंदे इस सिलाई में लेके वापस इसी सिलाई में डाल लेंगे और पांच का पहले एक बना दिया, फिर लपेट के जाली बना दी और फिर एक फंदा और बना दिया, तीन फंदे बना दिए। फिर आगे दो फंदे उल्टे, पीछे धागा करके ये पांचों फंदे ऐसे खोल के, दो खोल, दोनों कोने वाले तो एक बार बन रही है तो खुले नहीं, जो बीच के तीन फंदे वो खुल गए। अब देखो एक बना लिया, फिर लपेट के दो बना लिया, फिर एक और बना के तीन फंदे हो गए पांच फंदे के। फिर दो फंदे उल्टे, कोने वाला भी उल्टा, तीन सिलाई होगी। अब आ गई चौथी सिलाई। अब चौथी सिलाई है, उल्टी सिलाई है, तो देखो उल्टी में किस तरह बनाना हमने। ये दो फंदे हमने सीधे बना दिए, फिर अपनी तरफ धागा करके आगे तीन फंदे हैं उल्टे बनाने हैं ये, एक तो ऐसे लपेट के बना लिया, अब ये चार फंदे हो गए और एक फंदा हमने इस तरफ बनाना है, एक इस तरफ बना लिया, एक इस तरफ बना देंगे। ये वाला फंदा हमने किस तरह बनाना है, आगे दो सीधे फंदे हैं, पीछे धागा करके यूं लपेट के जाली बना ली, ये फंदा बढ़ गया हमारा। फिर दो फंदे सीधे, फिर अपनी तरफ धागा करके ये तीन फंदे हैं, एक इस तरफ बनाना हमने, एक इस तरफ, ये वाला इस तरह लपेट लेंगे, एक दो तीन। अब एक फंदा इस तरफ बढ़ाना है, पीछे धागा करके यूं लपेट लेंगे, जाली बना ली। जाली का मतलब ये हो गया फंदा हो गया, ये फंदा बढ़ा लिया। फिर अपनी तरफ धागा करके अब दोनों दो फंदे फिर बढ़ाने, एक यहाँ बढ़ाना है, एक यहाँ बढ़ाना है। लपेट के एक फंदा बना लिया, एक दो तीन। फिर पीछे धागा करके ये वाला हम यूं लपेट के बना लेंगे। फिर अपनी तरफ धागा करके लपेट के फंदा बना लिया, फिर तीन फंदे बना लेंगे, एक दो तीन, और एक फंदा फिर हमने यहाँ बनाना है, यूं लपेट के फंदा बना लिया और दो फंदे ये सीधे। जो फंदे हमने घटाए थे वही फंदे हमने बढ़ा दिए, पूरे कर दिए। अब ये सारे फंदे हमारे पूरे हो गए और चार सिलाई का एक डिजाइन भी हमारा पूरा हो गया। अब देखो आगे फिर हम पहली सिलाई तक फिर शुरू कर लेंगे, एक बार फिर बना कर दिखा दो। तीन फंदे ये कोने पर उल्टे आगे पीछे धागा करके। अब जो देखो ये भी जाली का फंदा है, ये भी जाली का फंदा है, बस ये थोड़ा ध्यान यूं रखना है, ये जाली वाला फंदा यूं नहीं बनाना हमने, यूं बनावेंगे तो यहाँ ज़्यादा बड़ा दिखेगा हमने, यहाँ बनया हुआ। हमने ये फंदा जैसे इस तरफ तक बनाना है, ये जाली थोड़ा सा ढीला कर लेंगे, यूं यूं बनाना है। फिर ये फंदा ज़्यादा बड़ा होल नहीं दिखेगा हमने। ये यूं बना लिया। फिर आगे ये सारे फंदे यूं बना के अब ये अगले डिज़ाइन की पहली सिलाई होगी, दो फंदे उल्टे पांच फंदे सीधे। हमने पहली सिलाई में यूं ही बनाए थे। अब ये वाली जाली हमने यूं नहीं बनानी, ये वाली जाली हमने पीछे तो बनानी है, यूं पीछे तो बना के यूं फिर अपनी तरफ धागा कर लेंगे। फिर दो फंदे उल्टे पीछे धागा करके भी ये भी जाली वाला फंदा आ गया, ये हमने आगे की साइड से बनाना है, यूं इस साइड तक थोड़ा सा लूज कर लेंगे इसको।
एक, दो, तीन, चार और ये फंदा हम पीछे तो बना देंगे पाँच। फिर अपनी तरफ धागा करके दो फंदे उल्टे। अगर हम यूं के यूं बना लेंगे, जैसे यूं बना लेंगे तो यहाँ ज़्यादा बड़ा छेद बनेगा। अब देखो पता भी नहीं चल रहा है यहाँ छेद भी है कि नहीं। अब ये फंदा हमने यूं करके बनाना है, ये थोड़ा हा खिंच रहा है, ये यूं कर लेंगे आगे की साइड से। एक दो बार बना लेंगे फिर अपना आप ही अच्छी सेटिंग बनेगी। एक, दो, तीन, चार और ये वाला हमें पीछे की साइड से पाँच। फिर अपनी तरफ धागा करके दो फंदे उल्टे, पीछे धागा करके अब ये वाला फंदा यूं बना देंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पीछे था पाँच। पाँच फंदे हो गए और दो फंदे फिर ये उल्टे हो गए, कोने वाला भी उल्टा हो गया। अब ये पहली सलाई भी ये आगे इस तरह बनेगी सारी पहली सलाई। और इसमें तो नीचे तो शुरू करा था, ये तो दो फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, दो उल्टे, पांच सीधे, ये तो शुरू तो ही कराया था। अब ये आगे इस तरह शुरू होगा हमारा हर बार। ये जाली वाले फंदे होंगे दोनों साइड, किस तरह बनाने हैं ये ध्यान रखना बस। अब यही चार चार सलाई हम बार बार बनाएंगे तो बहुत सुंदर डिजाइन बनेगा।